हालो फ्रेंस कैसे आप सभी लोग तो आज के इस वीडियो में मेरे पास में अलग-अलग प्रकार के स्पार्कलर्स हैं साथ में एक सिल्वर रेंड टॉर्च है कॉक ब्रैंड का और एक जिल-जिल हंटर है तो आज हम इनकी टेस्टिंग करेंगे और देखेंगे कि ये कैसे जल तो फ्रेंस सबसे पहले हमारे पास में हैं ये कॉक ब्रैंड का जिल-जिल और ये एक हंटर है इसमें तीन पीस बचे हुए हैं ये दस पीस का पैक आता है इसका MRP है 75 रुपे लेकिन मैंने इसे 30 रुपे में लिया है और ये कुछ ऐसा रहता है लंबा सा तो फ्रेंस अभी नेक्स्ट है हमारे पास स्कॉउक ब्रैंड का सिल्वर रेंड डौर्च और इसका MRP है 190 रुपे लेकिन मैंने इसे 100 रुपे में लिया और ये कुछ ऐसा है और मेरे पास में है स्टेंड़र्ड का ग्रीन स्पार्केलर इसका MRP है 144 रुपे 144 लेकिन मैंने इसे 45 रुपे य और देख सकते हैं ये कुछ ऐसा है इसी का मेरे पास में red sparkler भी है इसका भी MRP 144 है और इसे मैंने 45 रुपेज में लिया है इस पैक के अंदर भी 10 पीसे आते हैं और ये 15 cm का sparkler है और कुछ ऐसा है और friends कोक ब्रेंट का red sparkler 30 cm का और इसका प्राइज है 70 रुपे और कुछ ऐसा है यह देख सकते है तो चलिए फ्रेंड्स अब लाइन बाइ लाइन इनकी टेस्टिंग करते हैं और सबसे पहले हम जलाएंगे जिल-जिल को झांले को sam लाइन प्रश म Depending कि जड़ बावक करते हैं memang क stellया चाहते हैं वझा सकते हैं जिल-जिल पिकातनी को जिल-प्रेंद आराजे यह कि यह थाताई हैं थाता हैं तो फ्रेंस देख सकते हैं आपकी ये काफी अच्छा जला और रन टाइम भी इसका अच्छा खासा है अभी नेक्स्ट हम ट्राइ करते हैं कोक ब्रेंड के सिल्वर रेंड टॉर्च को तो फ्रेंस ये भी काफी अच्छा चला अब हम टेस्ट करते हैं हमारे स्टेंडर्ड वाले स्पार्कलर्स को जो कि ग्रीन और रेड कलर के हैं करते हैं झाल झाल तो देख सकते हैं यह भी काफी अच्छा जादा और इसका रन टाइम काफी ज्यादा है तो फ्रेंट्स यह स्टेंडड फायर वर्क्स का ग्रीन वाला स्पार्कलर है लेकिन कैमरा का एंगल मैंने थोड़ा सा गलत फिक्स किया जिसके कारण वो साइड से नहीं दिख पा रहा है और आपको स्पार्कलर का टॉप व्यू दिख रहा है यह वाला उतना ज्यादा ग्रीन इफेक्ट नहीं दे पा रहा था फिर भी ठीक ठाक था और रन टाइम भी काफी अच्छा था अभी नेक्स्ट हम टेस्ट करने जा रहे हैं कॉक ब्रेंट का रेड़ स्पार्कलर 30 सेंटिमीटर कि अश भान लेवड़ जाच समया मुटछई वेड़ों कॉक को खाया मुटशी ने इम पंने जार रह उिए्षय है झाल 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 तो फ्रेंस 30 सेंटी मीटर वाली का रन टाइम बहुत ही ज्यादा था तो कैसी लगी आपको ये टेस्टिंग वीडियो कमेंट करके जरूर बताईएगा पसंद आए तो स्विरे को लाइक कर दीजेगा और आपके सपोर्ट के में बहुत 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 ज़रू थे तो प्लीज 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 सपोर्ट करिएगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कर दो कर सकते हैं वी एलक टे स्ट्वहाई ज़रू हमेगी के लाइगा जाएगा जाएगा प्लीज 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 दो तो झाल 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 झाल